नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। चीन न केवल सीमा पर बल्कि अन्य माध्यमों से भी भारत में लगातार घुसपैठ की कोशिश करता रहा है। इन दिनों NewsClick को लेकर मुद्दा गरमाया हुआ है। चीन से फंडिंग के मामले में propaganda news portal NewsClick की मुश्किलें बढ़ गई हैं। दिल्ली हाईकोर्ट ने NewsClick और उसके संपादक को दंडात्मक कदमों से बचाने वाले आदेशों को रद्द करने की मांग वाली ईडी की याचिका पर नोटिस जारी किया है। हाईकोर्ट ने कहा है कि ईडी के दाव में दम है। वहीं कम से कम 255 प्रतिष्ठित नागरिकों ने भारत के राष्ट्रपति Droupadi Murmu और भारत के मुख्य न्यायाधीश DY Chandrachud को पत्र लिखकर NewsClick के गुप्त चीन कनेक्शन और फंडिंग को देखते हुए उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि दिल्ली हाईकोर्ट से नोटिस जारी होने के बाद अब आगे क्या होने वाला है, कितनों की दिल की धड़कनें बढ़ने वाली हैं, किसकी रातों की नींद हराम हो जाएगी। इसी मुद्दे पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल, क्या लगता है कितनों की रात की नींद हराम होने वाली है?
सबसे पहले तो ये जो I dot N dot D dot I dot A, ये इंडिया वालों की नींद जो है वो उड़ गई।
जी।
क्यों? हमने बहुत पहले बताया था कि सितंबर के महीने से जॉर्ज सोरोस का वो जो जखीरा है 600 करोड़ का, वो इन्हीं दलालों के लिए तो आने वाला था।
हम्म।
यही तो नैरेटिव क्रिएट करते कि देश में डेमोक्रेसी नहीं है तो ये नहीं है, सारा पंचर हो गया। क्यों? 255 Eminent citizens ने चिट्ठी लिखी है जिसमें 14 जजेस हैं, इसमें आर्मी ऑफिसर्स हैं, जनरल्स हैं, मेजर जनरल्स हैं, इसमें ब्यूरोक्रेट्स हैं, सेक्रेटरीज हैं, फॉर्मर सेक्रेटरीज, बड़े बड़े रिस्पॉन्सिबल लोग हैं। क्या लिखा है? We the undersigned are respectfully writing this letter to request you to direct the union government to initiate an inquiry, inquiry forthwith at the highest level to ascertain the full extent of this anti-India conspiracy and thereby bring these enemy agents to justice. No country in the world is indulgent towards treacherous conduct and neither should our motherland.
पूरी बात यहीं पे खत्म। कारण इन्होंने कहा कि दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है कि जो अपने घर के अंदर सांप पालता हो,
जी।
और वो भी चाइनीज सांप, पाकिस्तानी सांप, जो हिंदुस्तान के दुश्मन मुल्क हैं, उसके दलाल तो यत्र तत्र सर्वत्र फैले हुए हैं, दुनिया उसको जान भी रही है।
हम्म।
ये पहली बार पकड़े गए हैं रंगे हाथ।
हम्म।
नंगा हो गया ये पूरा ब्रिगेड टूल किट वाला, बचने की उम्मीद है ही नहीं। और इसलिए ईडी ने इस खुलासे के बाद, वैसे मैं आपको बता दूं, Capital TV पिछले दो ढाई साल से ये NewsClick, ये दलाल पत्रकार और तमाम लोगों के नेफेरियस डिजाइन को एक्सपोज करता आ रहा है। हमारे आर्काइव में जाएंगे, आपको एक से एक स्टोरी मिलेगी। अभी न्यूयॉर्क टाइम्स की तरफ से जब आया है और जब इसकी पूरी पड़ताल शुरू हुई है तो जज साहब दिल्ली हाई कोर्ट, देखिए कितने पावरफुल लोग हैं ये, इनके ऊपर पीएमएलए की तरफ से का केस लगा, मन-, मनी लॉन्ड्रिंग का। ये न्यूज अपलोड करते हैं और 38 करोड़ रुपए इनके खाते में आ जाता है। भाई कौन देने वाला है?
हम्म।
और ये जो टेररिस्ट गौतम नौलखा है और ये सोनिया गांधी की सहेली तीस्ता सीतलवाड़, ये कौन सा न्यूज अपलोड कर रही थी NewsClick में? क्यों जा रहे थे पैसे? तमाशा बना रखा है इन लोगों ने। और ये देश की सरकार अब तक चुप क्यों थी? यही एक बड़ा, क्योंकि पावरफुल लोग हैं। अभी न्यूयॉर्क टाइम्स और ये पता नहीं कौन-कौन पूरी दुनिया में सिग्नेचर कैंपेन चलेगा। न्यूयॉर्क टाइम्स को गंदी गंदी गालियां मिलने वाली है। देखिए इस तरह का केसेस आता है, जजेस भाग जाते हैं, जज ही भाग जाएगा, जज कह देगा supreme court का नहीं, नहीं, नहीं हम नहीं देखेंगे। कारण ये इतने पावरफुल लोग हैं कि पीएमएलए केस में बड़ा-बड़ा मंत्री जेल में सड़ रहा है। देखिए महाराष्ट्र का होम मिनिस्टर चला गया, नवाब मलिक अभी तक फंसा हुआ है, ये सत्येंद्र जैन चला गया, ये मनीष सिसोदिया चला गया, कोई बचता नहीं है। लेकिन NewsClick का ये मालिक, ये चाइनीज दलाल, इसको दिल्ली का हाई कोर्ट से कह दिया गया कि नहीं नहीं नहीं, इसके ऊपर कोई भी दंडात्मक कार्रवाई नहीं हो सकता, इसको, इसको अरेस्ट मत कीजिएगा। क्यों? अरे महान पत्रकार है, दलाल लोगों की कमी नहीं है देश के अंदर।
और जब ये सब कहानी आई तो ईडी ने फिर से एप्लीकेशन दिया। आज दिल्ली हाई कोर्ट में गया कि माय लॉर्ड ये देखिए सब आप लोगों के छत्र छाया में ही ये लोग तमाशा करते हैं। ये टेररिस्ट गौतम नवलखा ये अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में लोगों को बंदूक उठाने के लिए कहता है। पाकिस्तान के साई नेटवर्क जो है अमेरिका में ये दलाली करने के लिए ये पाकिस्तान की आवाज बोलता है। इसको कोई, इसको सोशल एक्टिविस्ट बताते हैं लोग। दिमाग में गोबर भरा हुआ है इन लोगों के। गौतम नवलखा, ओ my God, उसको देखिए क्या वो सीपीएम के ऑफिस में, कम्युनिस्ट पार्टी के ऑफिस में हाउस अरेस्ट किया हुआ है उसको। बताइए, जज लोग कभी हालत खराब हो जाते हैं इन लोगों को सुनते, क्योंकि ये गालियां देना शुरू कर देंगे। कुछ हुआ इस देश के अंदर में, ये कोई कॉमेडियन है, पता नहीं कौन कहां से उठ के चला आता है। Chief Justice of India को जो है इसने मजाक का एक ये बना दिया।
पात्र बना दिया।
supreme court को कोई नागपुर का हेडक्वार्टर की तरह उसको जो है सेफरन बता दिया। कोई नहीं, प्रशांत भूषण जो है जजेस के खिलाफ कुछ कुछ कर देते, एक रुपए का। हम्म, अब आ गया। और आपने जो सवाल किया कि किसकी नींद हराम होने वाली है, ये तो यही तो है कांग्रेसी दलाल।
जी।
अभी दुनिया भर में अभी आप देखेंगे ये हिंदू वाला भी पकड़ा गया है। क्या वो साइन कर रहा है कि न्यूयॉर्क टाइम्स जो है अचानक से उसको बता रहे कि राइट विंगर फासिस्ट फोर्सेस का एजेंट हो गया। अच्छा, तुम्हारे नाम से तुम्हारी कुकर्मों को छाप रहा था, चाइना की दलाली कर रहा था, तो बड़ा अच्छा था, है? और जहां तुम्हारे कुकर्मों को छाप दिया इसने तो वो राइट विंगर हो गया, वो फासिस्ट हो गया। तो ये कहानी है।
जी।
अभी सारे लोग पकड़े जाएंगे। और ये जो जांच जो है वो एनआईए से करवानी चाहिए।
हम्म।
एनआईए इसलिए क्योंकि ये टेररिज्म है। ये पत्रकार, ये जो दलाल पत्रकारों का जत्था है, इन लोगों के करतूतों की वजह से दिल्ली में दंगे हुए। ये शाहीन बाग का समर्थन करने वाले पत्रकार, दिल्ली में तिरपन लोगों की मौत हुई है, ये इनके सिर पे है इल्जाम। ये किसान आंदोलन के नाम पे दिल्ली के लाल किले के प्राचीर को जो अपवित्र किया गया, तिरंगे का जो अपमान किया गया, पुलिस वालों की जो पिटाई की गई, ये अन्नदाता अन्नदाता खालिस्तानी के दलाली करने वाले इन पत्रकारों को दायरे में लेना चाहिए। मैं तो बता रहा हूं आपको, इसमें सीबीआई, एनआईए, आईबी सब लगा दो, कुल मिलाकर के ये जो संगठन है दलाल पत्रकारों का, 123-25 ऐसे आपको दलाल पत्रकार मिल जाएंगे जो यही प्रबीर पुरकायस्थ, ये नेविल सिंघम, तो पता नहीं और कौन-कौन से पैदा होंगे। इससे माल खाने वाले लोग।
जी।
और चिंता इसलिए कांग्रेस पार्टी को, ये विपक्ष को, कि इन्हीं के कंधों पे तो ये अफवाह गैंग काम करता है।
हम्म।
अब ये तो भागेंगे जान लेकर के, कायर लोग हैं ये। आप चीन से पैसा लेकर के हिंदुस्तान में अफवाह फैलाने का काम करेंगे और खुद को पत्रकार कहेंगे, ये आजादी नहीं दी जा सकती।
जी।
ये जो एक सौ, दो सौ पचपन एमिनेंट लोगों ने जो चिट्ठी लिखी है, ये देश की आवाज है। प्रेसिडेंट मुर्मू को इमीडिएटली मोदी सरकार से यह गुजारिश करनी चाहिए कि हाईएस्ट लेवल पे ये हिंदुस्तान को तबाह और बर्बाद करने वाला गैंग है। ये लोग इतने खतरनाक हैं, ये इतना नुकसान भारत को पहुंचाते हैं जो पाकिस्तान नहीं पहुंचा सकता, चीन नहीं पहुंचा सकता। ये देश के गद्दार, इन सांपों को हमने अपने घरों में पाल रखा है। और जो चिट्ठी है उस पे एक्शन लेने का टाइम मोदी सरकार का आ गया है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर तमाम जानकारी।
धन्यवाद।
तो चीन से फंडिंग के मामले में propaganda news portal NewsClick की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। बता दें कि केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर NewsClick पर कई गंभीर आरोप लगाए और इस मामले का पर्दाफाश कर दिया था। अनुराग ठाकुर ने NewsClick में चाइनीज फंडिंग का आरोप लगाया। वहीं ठाकुर ने इस दौरान राहुल गांधी पर भी जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी की नकली मोहब्बत की दुकान में चीनी सामान मिलता है। फिलहाल इस मामले की जांच में ईडी ने अपनी कार्रवाई तेज कर दी। फिलहाल सबसे बड़ा सवाल में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी।